इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे यूरोपियन टी टेन के दोस्तों आज के मैच नंबर टू के बारे में, जो आपका खेला जाएगा दोस्तों CIC और दोस्तों CYM टीम के बीच में। ये जो मैच है दोस्तों, ये मैच आपके शाम के ध्यान रखिएगा पाँच बज के ना तीस मिनट से स्टार्ट होगा। इस वीडियो में दोस्तों इस मैच के रिगार्डिंग मैं सबसे पहले तो आपको दोनों टीमों के सभी प्लेयर का रिकॉर्ड प्रोवाइड करने वाला हूँ, क्योंकि देखो दोस्तों दोनों टीम ना अपना फर्स्ट मैच खेल रही है इस टूर्नामेंट में। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोग दोनों टीमों के सभी प्लेयर का रिकॉर्ड को समझिए और उसके आधार पर टीम को बनाइए। मैंने अपना खुद भी आपको फाइनल टीम भी शेयर कर दिया है, जो आपको एक टीम बनाने में हेल्प भी करेगा। और मेरे यदि आप मेरे टीम के साथ जाना चाहते हो तो फाइनल टीम सेव कर लीजिएगा। यदि उस टीम में कोई प्लेयर बाई चांस मिस हो जाता है या कोई मेरे को अपडेट देना होगा तो फाइनल अपडेट भी इस मैच के रिगार्डिंग मैं आपके साथ टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। जिन भाइयों ने टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया है जरूर कर लीजिएगा। इसका लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा और टेलीग्राम का लिंक दोस्तों इसी वीडियो का आप कमेंट सेक्शन भी ओपन कीजिएगा, वहां पर भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए, ठीक ना। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट कोशिश कीजिएगा नोटिफिकेशन का घंटी बजा दे, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको इजीली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना दोस्तों। चलिए अब बात कर लेते हैं दोस्तों हम लोग CIC और दोस्तों CYM के मैच में क्या कॉम्बिनेशन लेके चलेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग आ जाते हैं ना विकेट कीपिंग सेक्शन में। यहाँ पे आइएगा, फर्स्ट ऑप्शन आपको दोस्तों एन पाटीराना का मिलेगा, जो दोस्तों टी टेन में 89 मैच खेल चुके हैं, जहाँ पे बैटिंग से दोस्तों ध्यान रखिएगा 546 रन स्कोर किए हैं और बॉलिंग से दोस्तों आपको एक विकेट प्रोवाइड किए पांच ओवर बॉलिंग करके। फिर नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा दोस्तों सी दोगट्टी का। इन्होंने दोस्तों टी टेन में अच्छे मैचेस खेले, पंद्रह मैच में ही आपको बैटिंग से 365 रन स्कोर किया है। फिर नीचे दोस्तों आपको जे ईश्वर का ऑप्शन मिलेगा, जो दोस्तों टी टेन में सत्रह मैच खेल चुके हैं, जहां पे दोस्तों आपको बैटिंग से 410 रन स्कोर किया है। फिर नीचे दोस्तों आपको ए एल सी का ऑप्शन मिलेगा, जो आपको सिर्फ विकेट कीपिंग करते हैं दोस्तों, बॉलिंग बैटिंग से आप इनसे उम्मीद मत रखिएगा। तीन मैच खेले टी टेन में, जहां पे ना बैटिंग की है ना दोस्तों बॉलिंग की है। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में देखो ऑप्शन आपके पास कितने हैं, तीन है, जिसमें सिलेक्शन हाई दोस्तों एन पाठीराना का मिलेगा। लेकिन सच बताऊं दोस्तों रिकॉर्ड एन पाठीराना का उतना अच्छा नहीं है, क्योंकि ये बैटिंग नीचे करते हैं, ये चीज़ आपको समझना पड़ेगा। मैं आपको रिकमेंड करूंगा ये दोनों प्लेयर को अपने टीम में ट्राई कर सकते हो, दोनों में से एक को करो या दोनों को कर सकते हो, लेकिन फोकस आप यही दो प्लेयर पे कीजिएगा जिनका सिलेक्शन कम होने से मतलब नहीं है। लेकिन आप रिकॉर्ड देखो ना, पंद्रह मैच में दोस्तों थ्री सिक्सटी फाइव रन, सत्रह मैच में दोस्तों चार सौ दस रन, तो फोकस हम लोग ऐसे प्लेयर पे करेंगे, ठीक ना। आइएगा दोस्तों बैटिंग सेक्शन में, यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन आपको एक बहुत अच्छा प्लेयर का मिलेगा जे वन, जो सभी टीम में इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। पंद्रह मैच खेले टी टेन में, जहाँ पे बैटिंग से छः सौ इकतालीस रन स्कोर किए। नीचे आपको आर मजुमदार का ऑप्शन मिलेगा, जो सत्तासी मैच खेल चुके हैं टी टेन में, जहाँ पे बैटिंग से चौदह सौ ग्यारह रन स्कोर किए और बॉलिंग से पच्चीस विकेट लिए। देखो दोस्तों इस लेवल पे ना आर मजुमदार से आप बैटिंग से मेनली उम्मीद रखिएगा, बॉलिंग दोस्तों हाई चांस है आपको ना करेंगे, ठीक ना। मेनली आप इनसे टीम में ले रहे हो तो एज अ बैट्समैन रखिएगा, एज अ ऑलराउंडर नहीं। नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा एक आलू वाला, बहुत अच्छा प्लेयर है। टी टेन में ऑलरेडी ट्वेंटी थ्री मैच खेले, जहां पे बैटिंग से seven hundred seventy nine run score कर चुके हैं। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको टी सिंह का ऑप्शन मिलेगा। टी सिंह दोस्तों टी टेन में फोर्टी नाइन मैच खेल चुके हैं, जहां पे बैटिंग से पाँच सौ तेरह रन स्कोर किए और 49 मैच में दोस्तों आपको बॉलिंग से ऑलरेडी 25 विकेट ले चुके हैं। अच्छे प्लेयर है दोस्तों और रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छा है। फिर नीचे दोस्तों आपको जे मचिस्ट का ऑप्शन मिलेगा, जो दोस्तों टी टेन में देखे तो 25 मैच खेले, जहां पे बैटिंग से 179 रन स्कोर किए और 25 मैच में आपको दोस्तों बॉलिंग से 7 विकेट प्रोवाइड किए। रेगुलर बॉलिंग नहीं करते हैं क्योंकि 25 मैच में आप देखोगे सिर्फ और सिर्फ इन्होंने 12 ओवर ही बॉलिंग किया है, जो बहुत ज़्यादा कम होता है। नीचे आपको जे बैटी का ऑप्शन मिल जाएगा, जो 15 मैच खेल चुके हैं टी टेन में, जहां पे दोस्तों ध्यान रखिएगा बैटिंग से 16 रन स्कोर किए। एम ब्यूटन दोस्तों टी टेन में इन्होंने भी दोस्तों मैचेस खेले, 10 मैच खेले, जहां पे बैटिंग से 151 रन स्कोर किए। एक ग्रैंड लीग के लिए बहुत बड़ा दोस्तों मैं आपको ट्रम्प कार्ड प्लेयर बता रहा हूं एम ब्यूटन। यदि टॉप ऑर्डर में बैटिंग करता है मैं तो बोलूंगा स्मॉल लीग में भी ले सकते हो। नीचे आपको एल संधू का ऑप्शन मिलेगा। एल संधू भी यार बहुत अच्छा प्लेयर है, इसका भी सिलेक्शन आप देखो सिर्फ तीन परसेंट है। रिकॉर्ड इनका भी अच्छा मिलेगा, 19 मैच खेले टी टेन में, जहाँ पे बैटिंग से 196 रन और दोस्तों 19 मैच में बॉलिंग से आपको 10 विकेट प्रोवाइड किए। बॉलिंग थोड़ा कम करते हैं बट दोस्तों टोटली ना हिट एंड मिस टाइप के प्लेयर है। यदि इनका दिन रहा तो 50 करेंगे, नहीं तो दोस्तों टोटली आपको फ्लॉप होके जाएंगे। आइएगा ऑलराउंडर सेक्शन में जी संधू कमाल का प्लेयर है यार, इसके बिना जाइएगा नहीं, कैप्टन बीसी भी इन्हीं को करके जाइए। 95 मैच खेल चुके हैं टी टेन में और इस 95 मैच में बैटिंग से भी आप देखो तो 1828 रन स्कोर किए हैं और 95 मैच में दोस्तों बॉलिंग से 64 विकेट ले चुके हैं। सभी मैच में रेगुलर दो ओवर का बॉलिंग, ओपन बैटिंग। नीचे आएगा दोस्तों सी मैंक्लॉप, एक बहुत शानदार दोस्तों स्पिनर है, विकेट टेकर स्पिनर है और आपको बैटिंग बैकअप भी प्रोवाइड करते हैं। 27 मैच खेल चुके हैं दोस्तों टी टेन में, जहां पे बैटिंग से 282 रन स्कोर किए और 27 मैच में दोस्तों बॉलिंग से ना 33 विकेट आप ले सकते हो। देखो दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखना, ये प्लेयर ना आपको स्पिन बॉलिंग भी कर लेता है, फास्ट बॉलिंग भी करता है। ऐसे इनका नाम अभी देखोगे दोस्तों एज अ फास्ट बॉलर दिया गया है, लेकिन कुछ मैचों में दोस्तों ध्यान रखिएगा स्पिन बॉलिंग भी करते हैं। खिलाड़ी बड़े हैं इसलिए दोस्तों जब मन करता है स्पिन, जब मन करता है फास्ट, ऐसे प्लेयर को जरूर आप लेके चलो। आर सिवर्धना भी एक बहुत अच्छा दोस्तों विकेट टेकर बॉलर है, बैटिंग बैकअप भी देगा। 68 मैच खेल चुके हैं टी टेन में, जहां पे बैटिंग से सात सौ उनचालीस रन और इस 68 मैच में बॉलिंग से 72 विकेट प्रोवाइड किए। डेथ में बॉलिंग करते हैं दोस्तों, लेके चलेंगे। फिर नीचे आपको एक ऑल्टर का ऑप्शन मिलेगा, ये भी बहुत अच्छा प्लेयर है दोस्तों, स्पेशली बॉलिंग से 13 मैच खेले टी टेन में, जहां पे बैटिंग से इकतालीस रन और इस 13 मैच में दोस्तों आपको बॉलिंग से 13 विकेट प्रोवाइड किए है। नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा दोस्तों एम हॉर्न का। इनका रिकॉर्ड देखें तो टी टेन में 10 मैच खेले, जहां पे बैटिंग से दो सौ 21 रन स्कोर किए और इस 10 मैच में दोस्तों बॉलिंग से भी आपको 8 विकेट प्रोवाइड किए 17 ओवर बॉलिंग करके। रिकॉर्ड दोस्तों इनका भी बहुत अच्छा है और सिलेक्शन सिर्फ 44% है। नीचे दोस्तों आपको ऑप्शन मिल जाएगा एस बुलिकिन, ये भी एक बहुत अच्छा दोस्तों ध्यान रखिएगा हार्ड हिटर बैट्समैन है। टी टेन में 14 मैच खेले हैं जहाँ पे बैटिंग से 428 रन स्कोर किए और 14 मैच में बॉलिंग से आपको 10 विकेट प्रोवाइड किए। डोमेस्टिक लेवल पे ये सभी मैच में ओपन बैटिंग कर रहे हैं। उम्मीद करते हैं इस मैच में इस मैच में भी दोस्तों इनको ओपन का चांस मिले, क्योंकि डोमेस्टिक लेवल पे मैंने देखा था जितना भी मैचेज हुआ था ये सभी मैच में ओपन बैटिंग भी किए थे और शानदार बैटिंग किए थे। 14 मैच में दोस्तों 428 रन सिर्फ एक टूर्नामेंट का दोस्तों इनका परफॉर्मेंस है। नीचे आइएगा तो आपको सी नोटली का ऑप्शन मिल जाएगा। इनका रिकॉर्ड देखें तो दोस्तों इनका ना टी टेन का कोई रिकॉर्ड मेरे को मिला नहीं है और टी ट्वेंटी का भी दोस्तों रिकॉर्ड इनका अवेलेबल नहीं है, तो अभी आप इग्नोर करके चलो। यदि खेलते हैं तो मैं आपको इनका रिकॉर्ड टेलीग्राम पे हंड्रेड परसेंट प्रोवाइड कर दूंगा। बॉलिंग सेक्शन में आएगा जे मल्डर का फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा। पंद्रह मैच खेल चुके हैं टी टेन में, जहां पे आपको बाईस विकेट प्रोवाइड किया है। ऐसे आप देख सकते हो कितना इंपॉर्टेंट है, पंद्रह मैच में बाईस विकेट ले चुके हैं टी टेन में। नीचे आपको एल सिंह का ऑप्शन मिलेगा, 65 मैच खेल चुके हैं टी टेन में, जहां पे आपको 61 विकेट लिए हैं और इस 65 मैच में टोटल इन्होंने 101 ओवर का बॉलिंग किया है। नीचे आपको सी रॉबिन्सन का ऑप्शन मिलेगा, चौदह मैच खेले टी टेन में, जहां पे आपको 16 विकेट प्रोवाइड किए 16 ओवर बॉलिंग करके। इन्होंने दोस्तों देखो बॉलिंग तो काफ़ी कम किया है, लेकिन जब भी बॉलिंग करते हैं ना सी रॉबिन्सन ध्यान रखना विकेट लेके जाते ही जाते हैं। पता नहीं कैप्टन इनको क्यों कम देता है बॉलिंग। मेरे को ध्यान है एक लास्ट टूर्नामेंट इन्होंने जो खेला था उसको मैंने कवर भी किया था। ये आते थे दोस्तों एक ओवर बॉलिंग करते थे, दो विकेट लेके जाते थे, लेकिन कैप्टन इनको सेकेंड ओवर बॉलिंग नहीं देता था, इतना अच्छा बॉलिंग करने पर भी। नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा के रियाज का। इनका दोस्तों रिकॉर्ड देखें तो टी टेन में काफ़ी मैचेस का एक्सपीरियंस है, 76 मैच खेल चुके हैं, जहां पे बॉलिंग से आपको 52 विकेट प्रोवाइड किए। कम विकेट इसलिए इनको मिलता है ना क्योंकि ये पावर प्ले में बॉलिंग करते हैं और पावर प्ले में दोस्तों किसी भी टीम का सबसे स्ट्रॉन्ग प्लेयर दोस्तों बैटिंग करता है। नीचे दोस्तों आपको एम बिस्ट का ऑप्शन मिलेगा जो 12 मैच खेल चुके हैं टी टेन में, जहां पे आपको बॉलिंग से 10 विकेट प्रोवाइड किए और इस 12 मैच में दोस्तों आपको बॉलिंग से टोटल इन्होंने 15 ओवर का बॉलिंग किया है। फिर नीचे आपको दोस्तों ए फॉर एल का ऑप्शन मिल जाएगा जो दोस्तों 8 मैच खेले हैं दोस्तों टी टेन में, जहां पे दोस्तों ध्यान रखना सिर्फ इन्होंने एक ओवर का बॉलिंग किया था और आपको एक विकेट प्रोवाइड किए थे। नीचे दोस्तों आपको एस अहमद का ऑप्शन मिलेगा जो बहुत अच्छा प्लेयर है, बट सिलेक्शन लेवल आप देखो सिर्फ दो परसेंट है। पच्चीस मैच खेल चुके हैं दोस्तों एस अहमद टी टेन में और इस पच्चीस मैच में बैटिंग से आपको दोस्तों चार सौ बाईस रन स्कोर किए हैं और इस पच्चीस मैच में बॉलिंग से आपको दोस्तों टोटल इन्होंने उन्नीस विकेट लिए हैं। इतना अच्छा रिकॉर्ड है। बात कर ले कैप्टन भी सी ऑप्शन, तो कैप्टन दोस्तों मैं अभी के लिए सी साधुन कर रहा हूँ। वाइस कैप्टन देखो सी मैकलो को भी हम लोग कर सकते हैं, लेकिन वाइस कैप्टन के लिए नीचे से एस बुलिगिन, इनका भी नाम बहुत ध्यान रखिएगा, ये भी एक बहुत अच्छे दोस्तों बेहतरीन ऑलराउंडर प्लेयर है। तो ऑलराउंडर सेक्शन से ये दो ऑप्शन हो गए।
बैटिंग सेक्शन से दोस्तों आप रिस्क लेना चाहो तो जे वैन पे ले सकते हो, ये भी एक बहुत अच्छा दोस्तों बैट्समैन है, बॉलिंग नहीं करेगा बट अच्छा दोस्तों ध्यान रखिएगा बैट्समैन है। बॉलिंग सेक्शन से जीएल में जे मल्डर पे ध्यान रखना, क्योंकि जे मल्डर एक ऐसा स्पिन बॉलर है जो जब भी विकेट लेगा दोस्तों तीन विकेट चार विकेट दोस्तों आपको किसी भी मैच में प्रोवाइड कर सकता है, गुच्छे में विकेट लेते हैं, तो ऐसे प्लेयर पे आप ध्यान रख सकते हो। अभी के लिए आप सभी दोस्त इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसी टीम का दोस्तों कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लीजिए। और जो भी दोस्तों बेस्ट टीम है ना, जो भी बेस्ट प्लेयर है वो दोस्तों मैंने आपके लिए अपने टीम में प्रोवाइड कर दिया है। तो मैं उम्मीद करता हूँ इसमें कोई चेंजेस हम लोग को करना नहीं होगा। हाँ, यदि दोस्तों कोई प्लेयर खेलता ही नहीं है, कोई मान के चलो दस में से ग्यारह में से एक प्लेयर ना खेले तो दस प्लेयर है, तो एक प्लेयर की जगह किसको रखना है वो तो मैंने आपको ऑप्शन दे दिया। यदि आप चाहते हो कि नहीं मैं फाइनल टीम फिर से शेयर करूं तो मैं अपना इस मैच का फाइनल टीम फिर से आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। तो जिन भाइयों ने ज्वाइन नहीं किया है टेलीग्राम को जरूर कर लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको कहाँ पे मिलेगा तो इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा और इसी वीडियो के नीचे दोस्तों आपको कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए, ठीक ना। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट कोशिश कीजिएगा नोटिफिकेशन का घंटी बजा दे, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का ना आपको इजीली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना दोस्तों। तो फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर दोस्तों एंड बाय बाय।